Hello friends, welcome back to my YouTube channel Vaishnavi free education classes. Friends, आज हम सभी लोग पढ़ने वाले हैं सोमनाथ होर, शंखो चौधरी, महेंद्र पांड्या और जय कृष्ण अग्रवाल। ठीक है, कल की जो क्लास थी वो शायद नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से बीच में ही रुक गई थी। ठीक है, तो चलिए, आ, कल जो था वो पानी बहुत बरस रहा था, शायद नेटवर्क की कोई प्रॉब्लम थी इस वजह से। ठीक है, तो उसमें परेशान वाली कोई बात नहीं है। मैंने उसकी पीडीएफ जो है मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दी थी। ठीक है, तो वहाँ से आप लोगों ने कम्प्लीटली पढ़ लिया होगा। तो चलिए, आज की जो हमारी क्लास है, जो हमारी अमृत वाली क्लास है, tgt art की अमृत, अरे अमृत वीडियो है, वो हम स्टार्ट करते हैं। और जो छोड़ेगा वो पछताएगा ज़रूर, ये बात माइंड में सेट कर लीजिए। ठीक है, चलिए, तो आज हमें क्या क्या पढ़ना है। सोमनाथ होर, शंखो चौधरी, महेंद्र पांड्या, जयकृष्ण अग्रवाल। बहुत सारे कलाकार हैं, इसलिए अब हम तीन या चार चार लेकर चलेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रेडी हैं आप लोग सभी? बोलिए। हाँ, good morning, good morning, very good morning बेटा, वेरी गुड मॉर्निंग। चलिए चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। पहले कलाकार का नाम आता है सोमनाथ होर। पहले हमें पढ़ना है सोमनाथ होर जी के बारे में। ठीक है, तो इनका जन्म कब हुआ था? 1921 में। मृत्यु कब होती है? 2006 में। ठीक है, तो इनका जन्म कब होता है? 1921 में। मृत्यु कब होती है? 2006 में। फिर पहला पॉइंट आता है, सोमनाथ होर की सर्वाधिक प्रसिद्धि किस रूप में है? तो ये कौन है सोमनाथ होर? ये एक ग्राफिक कलाकार हैं। कैसे हैं ये? ये ग्राफिक कलाकार हैं। ठीक है, तो सोमनाथ होर का जन्म कब होता है? 1921 में। मृत्यु 2006 में। इनकी प्रसिद्धि किस रूप में है? ये एक ग्राफिक कलाकार हैं। देखिए ये चित्र दिखाया गया है, क्या है चित्र में? चित्र बनाया है किसने? सोमनाथ होर ने बनाया है चित्र। और ये क्या है? जख्म, वुंड्स, पेपर पल्प। ठीक है, देख लीजिए चित्र क्या है। चलिए फिर आते हैं, चलते हैं आगे, आगे देखते हैं। सोमनाथ होर किस रूप में अधिक पहचाने जाते हैं? तो ये छापा चित्रकार हैं। सोमनाथ होर किस रूप में अधिक पहचाने जाते हैं? छापा चित्रकार हैं। सोमनाथ होर किस रूप में जाने जाते हैं? छापाकार, चित्रकार, मूर्तिकार। ठीक है, सोमनाथ होर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? 1921 में हुआ था। कहाँ पर? चिटगांव, जो कि बांग्लादेश में है। ठीक है, तो जन्म 1921 में कहाँ? बांग्लादेश, चिटगांव में। सोमनाथ होर कौन कौन क्या थे? तो ये छापाकार भी थे, चित्रकार भी थे, मूर्तिकार भी थे। ठीक है, लेकिन सबसे ज़्यादा कौन आ, किस रूप में पहचाने जाते हैं? तो ये छापाकार में। चलिए, सोमनाथ होर ने लिथोग्राफी और इंटैग्लियो प्रिंट मेकिंग में डिप्लोमा कहाँ से प्राप्त किया था? Government school of art and craft Kolkata से। ठीक है, तो लिथोग्राफी और इंटैग्लियो प्रिंट मेकिंग कहाँ से डिप्लोमा प्राप्त किया? Government school of art and craft Kolkata से। ठीक है, आगे देखते हैं। दिल्ली कॉलेज ऑफ आर्ट में ग्राफिक विभागाध्यक्ष तथा एमएस विश्वविद्यालय बड़ोदरा व कला भवन शांति निकेतन में विजिटिंग प्रोफेसर कौन थे? बोल रहा है दिल्ली कॉलेज ऑफ आर्ट में ग्राफिक विभागाध्यक्ष तथा एमएस विश्वविद्यालय बड़ोदरा व कला भवन शांति निकेतन में विजिटिंग प्रोफेसर कौन थे? तो यही सोमनाथ होर थे। ठीक है, चलें आगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट आता है, किसने लास्ट वैक्स प्रोसेस के माध्यम से वियतनाम के व्यथित स्वतंत्रता संग्राम के सेनानियों को तरासा है? किसने? सोमनाथ होर ने। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे आ जाता है, आगे नेक्स्ट आ जाता है, मई 1974 से अक्टूबर 1977 ईस्वी तक सोमनाथ होर ने वियतनाम स्वतंत्रता संघर्ष को चिरस्थायी बनाने के इरादे से जिस एक बड़े कांस्य मूर्ति शिल्प की रचना की, उसका शीर्षक क्या था? क्या था? माँ और बच्चा। अभी अभी हमने ऊपर देखा है ना जो चित्र, वो यही है। ठीक है, तो फिर दूसरा आता है जिंदगी, अरे क्या हो जाता है, ये हो क्या रहा है, चलिए, जिंदगी के जख्मों के कलाकार कौन थे? तो ये सोमनाथ होर थे। ठीक है, नेक्स्ट पर चलते हैं। तो मैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, मैं तस्वीरें नहीं बनाता, मैं जख्म बनाता हूँ। ये कथन किसका है? ये सोमनाथ होर का है। मैं तस्वीरें नहीं बनाता हूँ, मैं जख्म बनाता हूँ। कौन कहते हैं ये? सोमनाथ होर जी बोलते हैं। ठीक है, इन्होंने एक मूर्ति बनाई थी भय, कब बनाई थी? उन्नीस सौ नवासी में। कैसी है ये? कांस्य की है। किसकी है? तो ये सोमनाथ होर की है। भय मूर्ति जो है वो किसकी है? सोमनाथ होर की है। कब बनती है? उन्नीस सौ नवासी में। कैसे? कांस्य में। समझ के चलते हैं आगे। सफ़ेद पर सफ़ेद श्रृंखला के प्रिंट किसने तैयार किए? सफ़ेद पर सफ़ेद श्रृंखला के प्रिंट किसने तैयार किए? तो ये सोमनाथ होर ने। ठीक है, चलिए आगे आगे देखते हैं। तो मिथुन, एक कलाकृति है, कब बनी थी? 1976 में। किसने बनाई थी? सोमनाथ होर ने। मिथुन किसने बनाई है? सोमनाथ होर ने बनाई है। भय किसने बनाई है? सोमनाथ होर ने बनाई है। माँ और बच्चा किसने बनाया है? सोमनाथ होर ने बनाया है। ठीक है, समझ रहे हैं ना? कंफ्यूजन तो नहीं हो रही है? बहुत क्लियरली बता रहे हैं, स्टेप वाइज बता रहे हैं। ठीक है, चलिए फिर आता है 1985 का कुत्ता का एक अद्भुत मूर्ति शिल्प। किसका? कुत्ता क्या? तो किसने बनाया है? सोमनाथ होर ने बनाया है कुत्ता को। कब? 1985 में। ठीक है, कुत्ता, मिथुन, भय, चलिए हम ऐसे ही याद करवाते जाएंगे। ठीक है, बार बार सुनाते जाएंगे ना तो आपको याद हो जाएगा। ठीक है, कुत्ता, मिथुन, भय, माँ और बच्चा, जख्म किसके हैं ये सब? तो ये सोमनाथ होर के हैं। मैं मूर्ति नहीं बनाता, मैं जख्म बनाता हूँ। किसने कहा है? सोमनाथ होर ने। अब देखिए सोमनाथ होर जी की अन्य कलाकृतियां कौन-कौन सी हैं, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ठीक है, फुटपाथ पर सो रहा बच्चा किसकी है ये? सोमनाथ होर की है। ये कैसी है? लीनोकट 1956 में बनी है। फिर आता है ग्रुप मीटिंग, तो ये किसकी है? ये उन्नीस सौ तिरपन में बनी है। किसकी है? ये सोमनाथ होर की है। माँ बच्चा ये कैसी बनी है? काष्ठ चित्र है ये। ठीक है, माँ बच्चा कब? 1956 में। फिर आता है पीठ, पीठ कैसी बनी है? ये भी काष्ठ चित्र है, 1973 में है। फिर भूख लिथोग्राफ में है, 1977 में बनी है। चीख किसकी है? 1985 में सोमनाथ होर की। द एक्लिप्स, तो देखिए चीख, द एक्लिप्स, भूख, पीठ, माँ बच्चा, ग्रुप मीटिंग, फुट सॉरी फुटपाथ पर सो रहा बच्चा, ये सब किसके हैं? सोमनाथ होर के हैं। समझ गए? इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चलते हैं आगे। तो यहाँ से हमारे जो सोमनाथ होर थे ये कंप्लीट हो जाते हैं। ठीक है, जितने क्वेश्चन बनते थे वो हमने सारे पढ़ लिए हैं। उम्मीद है यहाँ से बाहर नहीं जाएगा क्वेश्चन, और अगर एक दो पॉइंट छूट रहे हैं तो हम जब कलाकार के जो क्वेश्चंस करवाएंगे तो वहाँ पर वो कवर हो जाएगा, तो आपको पता भी चल जाएगा कि कहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे तो मैं जितना पढ़ा रही हूँ सारा का सारा इंपॉर्टेंट है, तो सभी को बहुत अच्छे से देखिएगा, समझिएगा। चलते हैं आगे। तो आ जाता है महेंद्र पांड्या। ठीक है, तो देखिए महेंद्र पांड्या के बारे में क्या है। महेंद्र पांड्या, महेंद्र पांड्या ने मूर्ति कला का अध्ययन कहाँ से किया था? तो ये एमएस विश्वविद्यालय बड़ोदरा से। कहाँ से? एमएस विश्वविद्यालय बड़ोदरा से किसने पढ़ाई की थी? ये महेंद्र पांड्या ने। ठीक है, मूर्ति कला का अध्ययन किया था। किसका? मूर्ति कला का अध्ययन महेंद्र पांड्या ने कहाँ से किया? एमएस विश्वविद्यालय बड़ोदरा से। चलिए चलते हैं। देखिए ये एक चित्र है, कैसा चित्र है देख लेते हैं नीचे।
देखिए, चित्र के बारे में दिया है। महेंद्र पांड्या ने बनाया है इसको और इसका क्या है? पर्यावरण एनवायरनमेंट ठीक है, ये पर्यावरण के बारे में दिखाता है। तो कैसी बनी है ये? गुलाबी संगमरमर से बनी है, ठीक है। फिर आता है संग्रह कहाँ है? राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में है, ठीक है। तो देखिए, महेंद्र पांड्या ने बनाया है और पर्यावरण मतलब ये पर्यावरण को दर्शा रहा है और कैसे बना है ये? गुलाबी संगमरमर से बना है। और संग्रह कहाँ है? राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में। समझ गए? देख लीजिए एक बार फिर से चित्र। चलें आगे, चलिए। आता है महेंद्र पांड्या किस रूप में प्रसिद्ध हैं? तो ये मूर्तिकार हैं। किस रूप में प्रसिद्ध हैं? मूर्तिकार हैं। अच्छा, हमें ये बताइए, अभी अभी ऊपर पढ़ा है, हम आपका यहीं पर रिवीजन भी करवाते जाते हैं। महेंद्र पांड्या तो मूर्तिकार हैं। अच्छा, हमें ऊपर बताइए कि जो सोमनाथ होर थे वो किस रूप में सबसे ज़्यादा फेमस थे? करिए फास्ट कमेंट। महेंद्र पांड्या किस रूप में प्रसिद्ध है? तो ये मूर्तिकार के रूप में। फिर आता है महेंद्र पांड्या माध्यम के रूप में किसका चुनाव करते हैं? संगमरमर व लकड़ी का। मतलब ये संगमरमर में और लकड़ी में ज़्यादा चित्र बनाते हैं, ठीक है। चलिए मूर्तियाँ बनाते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट आ जाता है लकड़हारा। क्या है? लकड़हारा जेब्रा मार्बल से बना है और संग्रह कहाँ है? राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में। ये किसका मूर्ति शिल्प है? तो महेंद्र डी पांड्या का है, ठीक है। तो महेंद्र पांड्या का क्या है? लकड़हारा। तो लकड़हारा किसका है? महेंद्र पांड्या का है, ठीक है। फिर आता है, फिर नेक्स्ट आता है महेंद्र पांड्या ने किस विदेशी कल मूर्तिकार से प्रभावित होकर आवच्छ प्रतिमाओं का निर्माण किया? तो आवच्छ प्रतिमाओं का निर्माण कौन कर रहा है? तो ये महेंद्र पांड्या। और किससे मतलब प्रभावित होकर? तो ये रोडेन से प्रभावित होकर आवच्छ प्रतिमाओं का निर्माण किया है उन्होंने, ठीक है। चलिए आगे, तो फिर आता है लकड़ी व संगमरमर में बनी बालकनी मूर्ति शिल्प श्रृंखला किसकी है? तो ये महेंद्र पांड्या की है। समझ रहे हैं? बालकनी मूर्ति शिल्प किसमें बनी है? लकड़ी और संगमरमर में बनी है। और बनाया किसने है? महेंद्र पांड्या ने। महेंद्र पांड्या ने किस विदेशी मूर्तिकार से प्रभावित होकर आवच प्रतिमाओं का निर्माण किया है? तो ये रोडिन, ठीक है। चलिए यहाँ से हमारे महेंद्र पांड्या भी कंप्लीट हो जाते हैं। ठीक है, समझ रहे हैं? हाँ, चलिए अब आता है संखो चौधरी जी के बारे में। ठीक है, संखो चौधरी जी के बारे में अब पढ़ते हैं। तो संखो चौधरी का जन्म कब होता है? 1916 में। मृत्यु कब होती है? 2006 में। ठीक है, तो संखो चौधरी का जन्म कब होता है? 16 में, 1916 में। मृत्यु कब होती है? 2006 में। चलिए, संखो चौधरी कौन थी? तो ये थी मूर्तिकार। कौन थी ये? मूर्तिकार थी। ठीक है, समझिएगा। हम्म, सोमनाथ होर जो थे वो छापाकार के लिए बहुत ज़्यादा फेमस थे। और फिर महेंद्र पांड्या कौन थे? ये मूर्तिकार के लिए फेमस थे। और फिर यहाँ चंको संको चौधरी भी हैं, तो ये भी मूर्तिकार के लिए हैं। ठीक है, ऐसे ही पढ़िए, याद होता जाएगा, हम करवा देंगे सब याद। देखिए ये क्या है, ये बर्ड बनाया है किसने? संखो चौधरी ने। ये बर्ड का चित्र है, देख लेते हैं किसमें बना है ये, ये ब्रांज में बना है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आगे है शंखो चौधरी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो 1916 में हुआ था। कहाँ पर? संथाल परगना, बिहार में। तो कहाँ इनका जन्म होता है? बिहार में। कब? 1916 में। दूसरा पॉइंट आता है, संखो चौधरी ने उन्नीस सौ उनतालीस में कला में बीए कहाँ से किया था? बताइए। तो इन्होंने किया था वीरभूमि शांति निकेतन से। कहाँ पर? शांति निकेतन वीरभूमि से। ठीक है, समझ में आ रहा है ना सारे पॉइंट? चलिए आता है संखो चौधरी के गुरु कौन थे? इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, क्योंकि गुरु भी फेमस है तो चेला भी फेमस है साथ में, इसलिए थोड़ा दोनों याद करने पड़ेंगे। तो देखिए संखो चौधरी किस मतलब के गुरु कौन थे? तो इनके गुरु थे रामकिंकर बैज। ठीक है, चलिए फिर नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है वर्ष 1945 ईस्वी में रामकिंकर के साथ युद्ध स्मारक प्रतिमा में, अरे चलिए देखते हैं, वर्ष 1945 ईस्वी में रामकिंकर के साथ युद्ध स्मारक प्रतिमा में उनकी सहायता के लिए कौन नेपाल गए थे? तो संखो चौधरी। ठीक है, देखिए वर्ष 1945 में रामकिंकर के साथ कौन सी प्रतिमा में उनकी सहायता के लिए? तो युद्ध स्मारक। ठीक है, युद्ध स्मारक। अच्छा, हमें कमेंट पर बताइए कि लकड़हारा किसने बनाई है? फास्ट करिए कमेंट, फास्ट। फिर नेक्स्ट पॉइंट आता है सन 1980 ईस्वी में तंजानिया के दार एस सलाम विश्वविद्यालय, कहाँ? दार एस सलाम विश्वविद्यालय में प्रोफेसर के रूप में नियुक्त कौन हुए? तो संखो चौधरी। सन 1980 ईस्वी में तंजानिया के दार एस सलाम विश्वविद्यालय में प्रोफेसर के रूप में नियुक्त कौन हुए? तो ये शंखो चौधरी हुए। ठीक है, चलते हैं आगे। युद्ध स्मारक किसकी है? शंखो चौधरी की। ठीक है, मतलब है तो राम किंकर की, लेकिन सहायता किसने की थी? तो संखो चौधरी ने। फिर आता है ललित कला अकादमी नई दिल्ली के अध्यक्ष कौन रहे हैं? ये संखो चौधरी। ठीक है, चलते हैं आगे। संखो चौधरी को पद्मश्री से कब सम्मानित किया गया था? कब? 1971 में। कब? 1971 में। अच्छा, हमें ये बताइए, कल की क्लास में हमने पढ़ाया था मीरा मीरा मुखर्जी। मीरा मुखर्जी को पद्मश्री कब मिला था? मीरा मुखर्जी को पद्मश्री कब मिला था? कमेंट पर फास्ट छापिए, कब मिला था? नहीं बता पाएंगे, हम हैं बताने के लिए। चलिए, हाँ, तो शंखो चौधरी की जो मूर्ति है वो सेल, क्या है? सेल संखो चौधरी की है। कब बनी? 1971 में, संगमरमर से बनी है। ठीक है, लकड़हारा जो है वो किसकी है? ये महेंद्र पांड्या की है। ठीक है, समझते जाइएगा। अच्छा, हमें बताइए जख्म किसकी है? करिए फास्ट। कहाँ सुरक्षित है? संखो चौधरी की मूर्ति सेल, सेल है जो ये 1971 में बनी थी संगमरमर से, कहाँ सुरक्षित है? Government museum and art gallery Chandigarh में। कहाँ? Government museum and art gallery Chandigarh में ये रखी गई है। ठीक है, फिर आता है फिगर। क्या है फिगर? किसमें बना है? काष्ठ में बना है। मूर्ति शिल्प किसका है? ये संखो चौधरी का है। ठीक है, शंखो चौधरी का फिगर जो है काष्ठ में बना है। कहाँ है? किसका है? संखो चौधरी का। चलिए नेक्स्ट पर बढ़ते हैं। तो संखो चौधरी का जो माध्यम था, कौन सा माध्यम था? प्रस्तर, लकड़ी, धातु पत्र, धातु पत्र, कास्ट मेटल, सीमेंट। चलते हैं आगे। यहाँ से हमारे जो शंखो चौधरी हैं वो कंप्लीट। यहाँ से आगे बढ़ते हैं तो आ जाता है प्रोफेसर जय कृष्ण अग्रवाल। कौन? प्रोफेसर जय कृष्ण अग्रवाल। ठीक है, चलिए। हाँ, तो देखिए जो क्या नाम था, क्या पूछा था अभी हमने क्वेश्चन, मीरा मुखर्जी। मीरा मुखर्जी को जो पद्मश्री मिला था वो मिला था उन्नीस सौ बानवे में। कब मिला था? उन्नीस सौ बानवे में। हम ऐसे ही पूछेंगे अब आप लोगों से, तभी आपका रिवी अरे तभी आपका अच्छे से रिवीजन भी होगा, आप पढ़ेंगे भी। चलिए, तो क्या पढ़ना है? प्रोफेसर जय अग्रवाल, जयकृष्ण अग्रवाल। तो क्या है? जे के अग्रवाल। 1941 में इनका जन्म होता है। तो ये किस रूप में फेमस है? समकालीन भारतीय ग्राफिक कलाकार हैं। कौन है ये? ग्राफिक कलाकार हैं। और अभी ऊपर भी पढ़ा है ग्राफिक कलाकार, एक और कौन थे? करिए फास्ट। चलिए, तो ये हो जाता है चित्र। ये चित्र क्या है? इस चित्र का नाम है, ये बनाया किसने है? जयकृष्ण अग्रवाल ने। और क्या है? गिकली print space redefined of Jantar Mantar Jaipur 2012 में बना था, जयपुर में। ठीक है, चलिए आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर, तो देख लेते हैं इसको। पहला पॉइंट आता है प्रोफेसर जे के अग्रवाल का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो 1941 में अमरोहा उत्तर प्रदेश में हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट है। जे के अग्रवाल कहाँ के हैं? यूपी के हैं और अपन को यूपी का ही एग्जाम देना है, है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है अपने अपने यहाँ के लिए, तो याद रखिएगा जे के अग्रवाल का जन्म कब और कहाँ होता है, तो 1941 में अमरोहा उत्तर प्रदेश में। समझ में आ रहा है? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है किसी को? चलिए, प्रोफेसर जय कृष्ण अग्रवाल ने ग्राफिक कला कब किससे कहाँ सीखी? तो 1964 ईस्वी में सोमनाथ होर से दिल्ली में सीखी थी। कहाँ पर? 1964 ईस्वी में सोमनाथ होर से दिल्ली में सीखी थी। कौन सी कला? ग्राफिक कला। किसने? जे के अग्रवाल ने। ठीक है, चलिए आगे। दिल्ली की शिल्पी चक्र द्वारा, दिल्ली की शिल्पी चक्र द्वारा आयोजित प्रथम अखिल भारतीय ग्राफिक प्रदर्शनी में और बाद में ग्रुप आठ द्वारा आयोजित प्रदर्शनियों में वर्ष पैंसठ, तिहत्तर और चौहत्तर ईस्वी में पुरस्कार किसने प्राप्त किया था? तो इन्हीं ने, जे के अग्रवाल ने, जय कृष्ण अग्रवाल। ठीक है, हाँ, चलिए, शाबाश, चलते हैं आगे। नेक्स्ट आता है पॉइंट, वर्ष 1974 ईस्वी में आयोजित चौथे अंतर्राष्ट्रीय ग्राफिक कला बिएनाले फ्लोरेंसे, फ्लोरेंस का स्वर्ण पदक किसने प्राप्त किया था? तो जे के अग्रवाल ने। ठीक है, नेक्स्ट आता है किसने टोक्यो जापान में 1977 ईस्वी में प्रदर्शनी में भाग लिया था? तो किसने लिया था? प्रोफेसर जयकृष्ण अग्रवाल ने। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। तो आगे क्वेश्चन आता है, आगे पॉइंट आता है, वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में ब्रिटिश परिषद की तरफ से किसने लंदन के स्लेड स्कूल में ग्राफिक तकनीक सीखने के लिए छात्रवृत्ति प्रदान की थी? तो किसने? प्रोफेसर जय कृष्ण अग्रवाल ने। समझ रहे हैं? चलते हैं आगे। चलिए फिर आता है प्रोफेसर जयकृष्ण अग्रवाल को छापा बनाने के लिए किसने उत्साहित किया था? तो सुधीर रंजन खास्तगीर ने। देख रहे हैं इनको उत्साहित कौन कर रहा है? सुधीर रंजन खास्तगीर कर रहे हैं। और इन्होंने ग्राफिक कलाकार की जो शिक्षा ली थी वो किससे ली थी? किससे ली थी? करिए फास्ट कमेंट, बताइए किससे ली थी? <clears throat> हम ही बताएंगे सब। आता है फिर प्रोफेसर जयकृष्ण अग्रवाल ने कला में डिप्लोमा कहाँ से प्राप्त किया है? तो ये लखनऊ कला महाविद्यालय से। कहाँ से? लखनऊ कला महाविद्यालय से। ठीक है, चलिए लखनऊ ललित कला महाविद्यालय के प्राचार्य खास्तगीर ने जयकृष्ण अग्रवाल को लखनऊ कला महाविद्यालय में ग्राफिक पढ़ाने के लिए कब नियुक्त किया गया था? तो उन्नीस ईस्वी में। आगे प्रोफेसर जय कृष्ण अग्रवाल का माध्यम क्या था? तो ये धातु प्लेट और अम्ल अक्षर। क्या माध्यम था इनका? धातु प्लेट और अम्ल अक्षर, अम्ल सॉरी अम्ल क्षार। ठीक है, चलिए तो यहाँ से हमारे जेके अग्रवाल जो हैं यहाँ से कंप्लीट हो जाते हैं। यहाँ से हमने आज चार कलाकार के बारे में पढ़ लिया, तो उम्मीद है बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, हाँ क्या बोल रहे थे? हाँ अभी हमने पूछा था कि ग्राफिक कलाकार की शिक्षा इनको जेके अग्रवाल को किसने दी थी? तो किसने दी थी? सोमनाथ होर ने दी थी। ठीक है, तो अब हमें नीचे बताना है कमेंट पर आपको क्वेश्चन हम देते हैं आज आप लोगों को, करिएगा, पांच क्वेश्चन देते हैं। ठीक है, बताना है आपको, बताना है लखनऊ, लखनऊ में जेके अग्रवाल को कब नियुक्त किया गया था ग्राफिक कला मतलब ग्राफिक शिक्षक, सॉरी ग्राफिक शिक्षक के रूप में लखनऊ स्कूल में जेके अग्रवाल को कब नियुक्त किया गया था, ये बताना है। फिर बताना है माँ और बच्चा किसकी कलाकृति है। फिर बताना है, फिर बताना है मछुआरा किसकी कलाकृति है। फिर बताना है कष्ट किसकी कलाकृति है। फिर बताना है संखो चौधरी क्या थी, मूर्तिकार, छापाकार, वास्तुकार, शिल्पकार क्या थी। ये पांच क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स पे करके बताने हैं। ठीक है, चलिए तो फिर मिलते हैं आज शाम सात बजे। डेली आया करिए और टाइम से आया करिए। ठीक है, हम टाइमिंग बता देते हैं, दो टाइम होती है अपनी क्लास, एक सुबह आठ बजे होती है और एक शाम को सात बजे होती है। अपनी दो क्लास होती हैं tgtart के लिए, तो आराम से सुबह आठ बजे उपस्थित हो जाया करिए डेली और शाम को सात बजे डेली उपस्थित हो जाया करिए। ठीक है, तो कोई समस्या तो नहीं है आप लोगों को? किसी भी प्रकार की समस्या हो रही हो या फिर पढ़ने में कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो आप कमेंट पर बता दिया करिए, हम वहाँ पर रिप्लाई कर दिया करेंगे। ठीक है, और चलिए तो फिर ठीक है, मिलते हैं आज हम शाम को सात बजे। बाय बाय।